हे गाइस, मैं हूं Cric Chef. तो आप सभी का दिल से स्वागत है मेरे चैनल पर। तो आज की वीडियो की स्पेशल डिश में है T twenty eleven of the calendar year 2021। तो यार इस डिश की ये खासियत है कि इसमें जिस किसी भी प्लेयर ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स में through out this year consistently और तगड़ी परफॉर्मेंस दिखाई हो, चाहे वो कोई सी भी नेशन को बिलोंग करता है, तो मैंने उसी प्लेयर को इंक्लूड किया है अपनी T twenty eleven of the year में। तो ऑन that basis मैंने हर एक बैट्समैन को एक पर्टिकुलर बैटिंग स्पॉट दिया है जहाँ पे वो सूटेबल है एंड सबसे अच्छी परफॉर्मेंस रही है उसकी। तो चलिए अपनी मसालेदार डिश की शुरुआत करते हैं टॉप ऑर्डर के साथ। तो यहाँ पर टॉप ऑर्डर में मैंने सिलेक्ट करा है पाकिस्तान के मोहम्मद रिजवान एंड इंग्लैंड के जॉस बटलर को। तो मोहम्मद रिजवान की अगर मैं बात करूँ तो उन्होंने 29 मैचेस में 26 इनिंग्स एज अ ओपनर खेली है। तो उस दौरान उन्होंने कुछ 1326 रन बनाए थे with the average of 74 and strike rate कुछ रहा था 135 के आसपास। तो इसी के साथ हम चलते हैं जॉस बटलर की तरफ। तो उन्होंने कुछ 14 इनिंग्स में 589 रन्स बनाए थे with the average of 65 and उनका स्ट्राइक रेट कुछ रहा था 145 के करीब। यार इन दोनों के स्टैट्स मुझे काफ़ी ज़्यादा तगड़े और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगे as compare to the other openers. तो अब हम बात करते हैं टॉप ऑर्डर के ही नंबर थ्री बैट्समैन के बारे में, जहाँ पे मैंने इंक्लूड किया है ऑस्ट्रेलिया के मिशेल मार्श को। तो आउट ऑफ 21 मैचेस उन्होंने 14 इनिंग्स नंबर थ्री पर बैटिंग करी थी। तो उस दौरान उन्होंने 549 रन्स बनाए थे with the average of 45 and उनका स्ट्राइक रेट कुछ रहा था 133 के आसपास। अगर किसी भी टीम को ऐसा एक तगड़ा टॉप ऑर्डर मिल जाए जिसके स्टैट्स इतने तगड़े और खतरनाक हो, तो मैं सही बता रहा हूँ, इनका जो मिडल ऑर्डर होगा वो बेंच पर बैठ के सिर्फ तालियां पीटेगा। तो अब हम चलते हैं मिडल ऑर्डर की तरफ। तो यहाँ पे मैंने चार प्लेयर्स इंक्लूड किए हैं, जैसे कि आप देख सकते हो नंबर फोर एंड फाइव पे मैंने इंक्लूड किया है न्यूजीलैंड के Devon Conway and Glenn Phillips को। तो नंबर सिक्स पे मैंने इंक्लूड किया है डेविड मिलर को एंड नंबर सेवन पर मैंने इंक्लूड किया है श्रीलंका के वनिंदु हसरंगा को। तो उन्होंने सबसे ज़्यादा विकेट्स लिए हैं इस कैलेंडर ईयर में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल्स के अंदर। तो इसी के साथ हम चलते हैं लोअर ऑर्डर की तरफ। तो लोअर ऑर्डर में मैंने इंक्लूड किया है नंबर एट में साउथ अफ्रीका के शामशी को, जिन्होंने कुछ 22 मैचेस में 36 विकेट्स लिए हैं with the economy rate of 5.72। Then उसके बाद मैंने नंबर नाइन पर रखा है बांग्लादेश के मुस्तफिजुर रहमान को, जिन्होंने 20 मैचेस में 28 विकेट लिए हैं with the with the economy of 7। तो नंबर 10 पे रखा है मैंने युगांडा के प्लेयर दिनेश नाकरानी को, जिन्होंने 21 इनिंग्स में 35 विकेट लिए हैं with the economy of 5.05। तो नंबर 11 पे मैंने रखा है माल्टा के वसीम अब्बास को, जिन्होंने 18 इनिंग्स में 29 विकेट्स लिए हैं with the economy of 7.22। यार ये दोनों जो प्लेयर्स हैं वो नॉन टेस्ट प्लेइंग नेशंस को बिलोंग करते हैं, क्योंकि मुझे इन दोनों प्लेयर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा खुशी है, क्योंकि इन दोनों प्लेयर्स ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के कैलेंडर 2021 में टॉप फाइव लीडिंग विकेट टेकर्स के अंदर अपनी जगह बनाई है। अगर आपने मिडल ऑर्डर के नंबर फोर, फाइव और सिक्स के मैचेस और इनिंग्स को देखा हो तो उनके बीच का डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा है। तो यार मैं आपको एक छोटी सी इंफॉर्मेशन ये देना चाहता हूँ, जो भी मैंने बैट्समैन इंक्लूड किया है अपनी प्लेइंग 11 में, जिस किसी बैट्समैन ने भी किसी भी बैटिंग पोजीशन में तगड़ा परफॉर्मेंस किया है तो मैंने उसको उसी पर्टिकुलर ऑर्डर में रखा है। अगर आप इसमें देखोगे कि इंडियन बैट्समैन एक भी मौजूद नहीं है, उसके पीछे रीज़न यही है कि टीम इंडिया ने इस साल में बहुत कम टी ट्वेंटी गेम्स खेले हैं as compare to the other nations. अगर मैं टीम इंडिया की बात करूं तो यहाँ पे उन्होंने सिर्फ एक इंग्लैंड की सीरीज़ खेली थी, 5 मैच की थी। देन उसके बाद एक श्रीलंका का टूर आया था, वहाँ पे हमारी इंडिया की दूसरी टीम गई थी, जो मेन स्क्वाड था इंडिया का वो इंग्लैंड टूर पे गया हुआ था। देन उसके बाद डायरेक्ट हमने वर्ल्ड कप खेला एंड एक न्यूजीलैंड के 3 मैचेस थे वो खेले थे। तो जो टोटल नंबर ऑफ मैचेस थे तो इंडिया ने कुछ 16 मैचेस खेले थे। तो उस दौरान इंडिया ने काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट्स किए थे। जो मेन प्लेयर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा रेस्ट पे रखा गया था एंड काफ़ी सारे प्लेयर्स ने डेब्यू किया। तो उसके चलते ही टीम इंडिया के जो मेन प्लेयर्स थे उन्होंने बहुत सारी गेम्स नहीं खेले एंड जिसने भी खेले हैं वो डिफरेंट ऑर्डर्स में खेले हैं। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि जो मैंने प्लेयर्स को सिलेक्ट किया है अपनी 11 में, वो मैंने उनका एक पर्टिकुलर बैटिंग ऑर्डर पे जो उनका परफॉर्मेंस था थ्रू आउट दिस ईयर उसके बेसिस में इंक्लूड किया है। तो शायद इसी की वजह से आपका कोई फेवरेट प्लेयर मौजूद ना हो मेरी 11 के अंदर। आई होप ये वीडियो में आपको मज़ा और स्वाद दोनों आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर से लाइक करना एंड मुझे कमेंट कर ये ज़रूर से बताना कि आप कौन से प्लेयर्स को इंक्लूड करते हैं अपनी 11 के अंदर। तो फिर मिलते हैं बहुत ही जल्द next video में new dish के साथ।